एपिसोड नंबर नाइन की स्टार्टिंग होती है और मोजीजू सेल्फ से बुक निकालते हुए कहता है, ये बुक लो। फिर वो यान को बुक देते हुए कहता है, अगर तुम्हें आगे से कोई बुक चाहिए होंगी तो तुम वेड से कह देना, तुम यहाँ मत आना। फिर यान उससे बुक लेकर कहती है, वेड को परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है, ये बुक बहुत मोटी है तो मुझे इसे पढ़ने में बहुत समय लगेगा। फिर मोजीजू उसे गुस्से से कहता है, क्या बुक पढ़ना ही तुम्हारा एकमात्र तरीका है जिसे तुम अपना खाली समय बिताना चाहती हो? फिर यान चिल्लाते हुए कहती है, हाँ मैं यहाँ सिर्फ बुक लेने ही आई थी क्योंकि मैं यहाँ बहुत बोर हो गई हूँ। ये सुन मोजीजो मन में कहता है, उसने पलटकर जवाब देना भी सीख लिया है। फिर वो यान का हाथ पकड़ता है और उसे वहाँ से ले जाते हुए कहता है, अच्छा तो तुम यहाँ बहुत बोर हो गई हो। और यान कह रही होती है, तुम ये क्या कर रहे हो? फिर मोजीजो यान को ले जाके एक रूम में धकेल देता है और रूम का गेट बंद करते हुए कहता है, अब तुम यहीं रहो और मेरे लिए आत्मचिंतन करो। फिर वो रूम का गेट बंद कर कर वहां से चला जाता है और वहीं यान रोते हुए कहती है, मोजीजू तुम्हें मुझे रूम में बंद करने का अधिकार किसने दिया? और मैं सिर्फ उसके स्टडी रूम में ही तो गई थी और वो मेरे लिए सिर्फ एक आदमी है जिसे मैं जानती भी नहीं हूँ और उसके लिए मैं एक सिर्फ खिलौना हूँ जिसे उसने खरीदा है। और वहीं मोजीजू अपने रूम में बैठकर लैपटॉप पर सीसीटीवी कैमरा से यान को देख रहा होता है और मन में कहता है, मुझे इतना सैड फील क्यों हो रहा है? फिर वो वेड से कहता है, वेड उसके लिए कुछ खाना ले जाओ और उससे पूछो कि क्या वो जानती है कि वो गलत है। फिर वेड कहता है, यस मास्टर। फिर वेड वहां जाने लगता है, तभी मोजीजू कहता है, रुको मैं भी तुम्हारे साथ वहां चलता हूँ। और गाइस इसके साथ एपिसोड नंबर नाइन यहाँ एंड होता है। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।